हलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो माई यूटीब चैनल, लोशू विक्यान, सो सीरीज को आगे बढ़ाते हैं, और पढ़ाई के नेक्स चेप्टर पर चलते हैं, और मैंने आपको औरेडी दो वर्टिकल प्लेंज के बारे में बता दिया है, इसमें से फॉस्ट वोज थॉट प और यह अगें एक भी नंबर मिसिंग हो का, तो उतनी ही पावर कम होती जाएगी, हर एक बॉक्स की पावर है 33%, यह मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ, जस्ट रिपीट करों, ताकि जिन्नोंने नहीं ध्यान दिया है, वो जो वापर से ध्यान दे, हर एक बॉक्स की पावर है 33%, मान लीचे यह नंबर मिसिंग है, तो टोटल कितनी पावर है गई, उपर वाले दोनों की मिला के 66%, मान लीचे दो नंबर गाएफ है इसमें से, कितनी पावर है गई, टोटल की पावर है जाएगी, अगर यह दोनों नंबर गाएफ है, तो पावर है जाएगी 33%, तो यह पूरा अगर तीनो नंबर आपकी ग्रिड के अंदर आ रहे हैं तो आपका action plane complete है इसका use क्या है और इसके plus point और minus points क्या है वो मैं आपको बता दे जाओ अगर आपके पास यह plane complete है और आपके पास मान लीजिए first वाला vertical plane जिसमें हमने बात की थी thought plane के बारे में अगर thought plane आपका missing है completely missing है या let's say कि सिर्फ 30% ही complete है thought plane तो अगर आपका thought plane missing है और आप action plane की बात करेंगे तो ऐसे लोग क्या करते हैं कि यह action बहुत तेजी के साथ लेते हैं बीना सोचे समझे का हम करते हैं खलब कुछ भी सोचेंगे नहीं पहले कर देंगे और बात में सोचेंगे बात में सोचेंगे कि अच्छा किया या बुरा किया लेकिन ही action पहले ले लेंगे तो यह इनका drawback हो जाता है इनकेस अगर इनका पहला thought plane vertical plane जिसके हमने नमबर वन पे बात की थी अगर वह अला plane इनका missing है तो ऐसे लोग बहुत जली जली काम करते हैं बिना सोची समझे काम करते हैं यह इनका सबसे बड़ा drawback हो जाता है ऐसे लोग physical activity बहुत जादा करते हैं इनके अंदर की energy बहुत जादा होती है इनको आप 10 घंटे भी काम करने को कहेंगे बारा घंटे भी खेलने को कूदने को कहेंगे यह बहुत जादा active रहेंगे और सीच के अंदर क्योंकि इनको यह particular plane बहुत जादा energy देता है इसलिए हम इस plane को action plane इसलिए भी बोलते हैं क्योंकि जातर जिनकी grid complete होगी में जाने दीजेगा ऐसे बच्चे के बार पढ़ाई में ध्यान नहीं दें तो चलेगा लेकिन ऐसे बच्चे sports में बहुत अच्छी होते हैं sports सभी तरह के sports सिर्फ इसमें दो sports को हम लोग include नहीं करते हैं इसमें से पहला है chess और दूसरा है कैरम तो chess और कैरम को हम अगर इनका mental plane के बार में नेक्स्ट वीडियो में बात करें इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आगी वह मैं तो आइदर mental plane या फिर इनका thought plane अगर missing है तो ऐसे लोग समझ मान के चलिए कि यह बिना सोचे समझे काम करते हैं मतलब decision बाद मिलेंगे पहले काम कर देंगे फिर पस्तावा होगा या जो भी होगा वो इनको पता होगा बड़ स्टिल इनके process में सबसे बड़ा problem पर यह है इसे हम बोलते हैं action plane यह था series का third vertical plane वर्टिकल plane टीन थे यह तीनों आज complete हो गए है अब हम next video में तीन horizontal plane की बात करेंगे जिसमें पहला होगा हमारा mental plane जड़िए thank you so much चैनल को subscribe और bell icon को press कर लीजेगा और जिनों ने subscribe कर लिया है उनको thank you so much और बाकी लोग भी subscribe कर ले आपको ऐसे ज्यान इससे मिलता रहेगा thank you